लेसिक लेजर से चश्मा हटाने के बाद recovery period कैसा होता है और क्या ऐसे precautions हैं जो आपको लेने होते हैं इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे नमस्कार मैं हूँ Dr. मुहिता शर्मा, Senior Eye Specialist and Thaco-Refractive Surgeon at Thirupati Eye Center जो कि North India का one of the largest eye hospitals है, Sector 33, Noida में एक बार आपका लेसिक हो गया तो आपको क्या precautions लेने चाहिए इसके बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं ऐसे ही और वीडियोज एजुकेशनल हम बनाते रहते हैं जिससे आपको और information मिल सके लेसिक और लेसिक के अलावा और eye diseases के बारे में भी तो अगर आप ऐसी information चाहें तो हमारे इस channel पे subscribe करें और हम लगातार आपको new information देते रहेंगे प्लेसिक procedure होने के बाद immediately बाद थोड़ा सा blurb दिखता है उसी दिन जब बलर्ड दिखता है तो उसके साथ साथ थोड़ी सी sensations भी होती है जैसे थोड़ी redness, थोड़ी watering, थोड़ी itching और थोड़ी burning sensation लेकिन कुछ भी बहुत जादा नहीं होता सब कुछ wearable होता है जॉक्टर्स आपको eye drops दे देते हैं और eye drops आप डालते हैं और अपने घर चले जाते हैं और next day का wait करते हैं next day पर यानि की day one after lesig जब आप उठते हैं तो आपको एक wow feeling होती है वो इसलिए क्योंकि बहुत साल बाद आपने एक ऐसा दिन देखा होता है जब आपको उठते ही अपना चिश्मा धूनने की जरूरत नहीं पड़ी बिना ही चिश्मे के आपको अच्छा नजर आ रहा है अगर आपको भी ऐसी wow feeling हुई हो आपने अपना ले से कराया हो तो comment box में जरूर लिखें और अगर आपका और कोई experience हुआ हो तो भी हमें लिखे तो उस दिन जब आपको आप उठने के बाद doctor के पास visit करते हैं तो doctor आपकी eye check करते हैं आपकी eye drops में थोड़ा बहुत alteration वो कर सकते हैं आपको कुछ precautions बताते हैं जैसे आपको swimming नहीं करनी आपको make up नहीं लगाना और आपको contact sports avoid करने यह सब कुछ around 3 weeks तक करना है और जब भी आप बहार जाएं तो preferably goggles पहन लें हैं आप protection के लिए इसके बाद आपकी next visit होती है doctor के बास day 7 पर और day 21 पर 1 week पर और 3 weeks पर आपकी vision लगातार improve हो रही होती है और 3 weeks पर आपको एक incredible improvement होता है vision में क्योंकि जो बीच बीच पे intermittent blurring होती है वो भी आपकी छीक हो गई होती है 3 weeks पर doctors आपकी medicines को काफी कम कर देते हैं कुछ lubricants चरूर चलते हैं around 4 to 6 weeks या 8 weeks युदि थोड़ी dryness लेसिक के बाद normally feel होती ही है जो धीरे-धीरे खतम हो जाती है and at 6 weeks जब आप finally visit करते हैं तो सब कुछ आपका normal होता है और ये हैं सारे precautions आप्टर लेसिक अगर आप और भी कुछ पूछना चाहें तो आप comment box में हमें जाकर पूछे thank you so much